हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel vip advancetech में। तो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम Gupta and Gupta book का सॉल्यूशन देख रहे हैं, जिसमें SYRVEYING हमारा सब्जेक्ट चल रहा है। तो अभी क्वेश्चन नंबर 165 तक हम कंप्लीट कर चुके थे और आज हम क्वेश्चन नंबर 166 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 174 तक डिस्कस करेंगे। ठीक है गाइस, चलिए बढ़ते हैं एकदम क्लास की तरफ और क्वेश्चन नंबर पहला आज हम देखते हैं। ठीक है गाइस, क्वेश्चन नंबर 166 आप लोगों से कह रहा है कि the difference in the elevation of point between a vertical and a tangent is. Guys आप लोगों से कह रहा है कि एक आपके पास वर्टिकल कर्व है, आपने उसमें से एक टेंजेंट ड्रॉ किया है, तो अगर आप कोई भी एक पॉइंट कंसिडर कर लेते हो, ठीक है, मान लो ये पॉइंट आप लोगों ने ले लिया, तो इसके बीच का जो ये वर्टिकल एलिवेशन होगा, ठीक है, ये बताना है कि किस तरीके से रिलेटेड होगा आप लोगों का। ठीक है, अगर ये डिस्टेंस आप लोगों ने यहाँ से जो आपका टेंजेंट पॉइंट जहाँ से स्टार्ट हुआ था वहाँ से डिस्टेंस अगर एक्स है, तो ये गैप जो है इस एक्स डिस्टेंस से बताना किस तरीके से रिलेटेड होगा। तो जल्दी से एक बार सब लोग आंसर करेंगे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा to its horizontal distance from the point of tangency, या फिर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, या फिर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा to the square of its horizontal distance from the point of tangency. जल्दी से गाइस सब लोग आंसर करेंगे, सब लोगों का आंसर मेरे पास आना चाहिए गाइस, सब लोगों का आंसर मेरे पास आना चाहिए। सही आंसर क्या होगा इसका? देखो गाइस, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। ठीक है, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। मैंने आप लोगों को ये बताया भी था, ठीक है, जो ऑफसेट मैंने आप लोगों को मेथड बताया था, ऑफसेट सेटिंग आउट जो मेथड बताया था, मैंने आप लोगों को बताया था कि एक कर्व को सेटिंग आउट करने के 4 से 5 मेथड होते हैं। ठीक है, लास्ट वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो उसमें आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे से आप लोग क्लियर करे थे। तो उसमें ऑफसेट मेथड में मैंने आप लोगों को बताया था कि जब हम क्या करते हैं, एक उनके बीच का एलिवेशन फाइंड आउट करते हैं, तो वो एलिवेशन जो होता है वो डिस्टेंस से, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस से किस तरीके से रिलेटेड होता है। ठीक है, चलिए एक बार मैं आप लोगों को दिखाता हूँ गाइस। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है perpendicular offset from the tangent. ठीक है, तो यहाँ पे मैं गाइस ये डायग्राम आप लोग को जूम करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए एक सेकंड, इस डायग्राम को आप नोटिस कीजिए। इस डायग्राम में आप देखोगे कि यहाँ पे हमारा ये क्या था, कर्व था, जो हमने सिंपल एक अपना कर्व लिया था, ठीक है, जिसको आप सर्कुलर कर्व भी बोल सकते हो, वर्टिकल सर्कुलर कर्व बोल सकते हो। और यहाँ से हमने एक टेंजेंट स्टार्ट किया था जो टी वन पॉइंट था, जिसको हम पॉइंट ऑफ टेंजेंसी बोलते हैं। ठीक है, तो गाइस इनके बीच का गैप एक पॉइंट हमने ले लिया पी। अब ये जो आपका वर्टिकल कर्व है, ठीक है, और ये जो आपके पास टेंजेंट है, इनके बीच का गैप हमने कितना ले लिया, ओ एक्स। ठीक है, तो ये ओ एक्स गैप जो है इस एक्स डिस्टेंस से किस तरीके से रिलेटेड होता है, तो इसका डेरिवेशन मैंने आप लोगों को लास्ट क्लास में कराया था। यहाँ पे देखो गाइस, ये आप लोगों के पास इसका डेरिवेशन है। तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा था कि वो जो गैप आ रहा था ओ एक्स, उसकी वैल्यू आ रही थी x square upon two R. ठीक है, जो कि अप्रोक्सीमेट रिजल्ट देता है। ठीक है, जो एक्चुअल रिजल्ट आता है उसकी वैल्यू कुछ और होती थी, लेकिन जो अप्रोक्सीमेट रिजल्ट था वो हम इससे कैलकुलेट कर लेते हैं। और यहाँ से आप लोग क्लियर कर पा रहे होगे कि उसके बीच का जो गैप होता है वो क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, उसके डिस्टेंस के स्क्वायर के। ठीक है, इसके डेरिवेशन की आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कोई ज़रूरत नहीं, मैंने आप लोगों को बता दिया किस तरीके से ये होता है गैप, क्या क्वेश्चन में पूछ रहा है। I think आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप एक बार कमेंट करके बता देना। ठीक है, तो यहाँ पे आप एक बार देख सकते हो, तो directly proportional to the square of its horizontal distance from the point of tangency. ठीक है, जो हमसे क्वेश्चन में पूछा था। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें गाइस।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर 167। ये क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा है गाइस। इस क्वेश्चन में कह रहा है read the following two statement and select the correct answer. Guys दो स्टेटमेंट आप लोग को दे रखे हैं, स्टेटमेंट फर्स्ट, स्टेटमेंट सेकंड। इन दोनों स्टेटमेंटों को आपको प्रॉपर रीड करना और बताना कि इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, जो स्टेटमेंट वन करेक्ट है, या तो फिर दोनों स्टेटमेंट करेक्ट होंगे, दोनों में से कोई भी करेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो गाइस देखो फर्स्ट स्टेटमेंट आप लोगों से कह रहा है shift bisect the transition curve. Guys जो शिफ्ट होती है वो क्या करती है, आप लोगों को बाइसेक्ट कर दी ट्रांजिशन कर्व को। मैंने ट्रांजिशन कर्व क्या होता है ये आप लोगों को लास्ट वीडियो में समझा रखा। एक ऐसा कर्व जिसकी रेडियस क्या होती है इन्फिनिटी, इन्फिनिटी वैल्यू से लेकर के एक फाइनाइट वैल्यू की तरफ क्या करती है, मूव करती है, ठीक है। वो आपके पास क्या होता है, एक ट्रांजिशन कर्व होता है। और शिफ्ट भी मैंने आप लोगों को बताया था कि शिफ्ट क्या होता है ट्रांजिशन कर्व का, जो कि एल स्क्वायर अपॉन कितना होता है, ट्वेंटी फोर आर होता है। I think आप लोगों को ये सारी चीज़ें याद होंगी। तो ये आपके पास शिफ्ट होता है। तो गाइस यहाँ पे स्टेटमेंट फर्स्ट में हमसे ये कह रहा है कि शिफ्ट जो होता है वो बाइसेक्ट करता है आपका ट्रांजिशन कर्व को, यानी कि जो ट्रांजिशन कर्व होता है उसको प्रॉपर दो पार्ट्स में वो डिवाइड करता है, ठीक है, बाइसेक्ट करता है। या फिर ऑप्शन नंबर सेकंड हमसे कह रहा है statement second, transition curve bisect the shift, या फिर आपका जो ट्रांजिशन कर्व है वो बाइसेक्ट करता है शिफ्ट को। देखो गाइस बात तो दोनों एक ही है, यहाँ पे कह रहा है कि शिफ्ट जो है बाइसेक्ट करता है ट्रांजिशन कर्व को, और यहाँ पे कह रहा है कि ट्रांजिशन कर्व जो है वो बाइसेक्ट करता है शिफ्ट को। तो गाइस बात तो एक ही है ना, या तो शिफ्ट बाइसेक्ट करे या ट्रांजिशन कर्व बाइसेक्ट करे, ठीक है। तो देखो मैं आप लोगों को बता दूं ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। चलो एक बार देखते हैं कैसे, ठीक है। डेफिनेशन I think आप लोगों को सबको पता होंगी, ट्रांजिशन कर्व शिफ्ट वगैरह क्या होता है। यहाँ पे मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये देखो भाई, ये जो क्वेश्चन बना है हमारा वो बना है करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रांजिशन कर्व से, ठीक है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बता रखा है जो करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रांजिशन कर्व होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, कि किस तरीके से हम सेटिंग आउट करते हैं ट्रांजिशन कर्व का, क्या उसके मेथड होते हैं या फिर उसके करेक्टरिस्टिक्स है। ज़्यादा जो क्वेश्चन बनते हैं वो इन्हीं दो टॉपिक से बनते हैं, ठीक है। तो चलो एक बार इसके बारे में बात करेंगे गाइस, यहाँ पे आ जाओ। ये देखो गाइस, ये कर्व आप लोगों को शो हो रहा होगा, जो कि ये क्या है, ट्रांजिशन कर्व है, ठीक है। क्या है, ट्रांजिशन कर्व आप लोगों को एक शो हो रहा होगा। तो इस ट्रांजिशन कर्व में देखने वाली बात ये है गाइस, देखो ये आपका ओरिजिनल कर्व है। ओरिजिनल कर्व कौन सा, ये टी पॉइंट से स्टार्ट हुआ और कुछ इस तरीके से आप लोगों के पास ये ओरिजिनल कर्व गया, ठीक है। लेकिन हमने जो कर्व ड्रॉ किया है वो कौन सा कर्व ड्रॉ किया है, जो टी पॉइंट से स्टार्ट हुआ और ये जो सी पॉइंट से होकर के जा रहा है, ये कर्व हमने ड्रॉ किया है, ठीक है। अब देखो गाइस, जब हमने ये कर्व ड्रॉ किया है, ये वाला कर्व, ठीक है, एक सेकंड रुको मैं रेड से इसको बताता हूँ। ये जो टी पॉइंट से गया और सी पॉइंट से होता हुआ चला गया, ये जब कर्व हमने ड्रॉ किया तो इसके लिए हमको प्रॉपर डिज़ाइन करने के लिए क्या होती है, शिफ्टिंग करनी होती है। और उस शिफ्टिंग के लिए हमारे पास क्या होते हैं, सेटिंग आउट करने के लिए, शिफ्टिंग करने के लिए बहुत सारे मेथड हमारे पास होते हैं, जो मैं लास्ट वीडियो में आपको बताया था, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे इस चीज़ को नोटिस करना है गाइस। ये जो आपका कर्व था, ठीक है, ये वाला जो कर्व था, यहाँ पे आप देखोगे ए से लेकर के बी पॉइंट तक, गाइस ए से लेकर के बी तक की जो पॉइंट होती है ये होती है आपकी शिफ्टिंग डिस्टेंस। इसको हम क्या बोलते हैं, शिफ्टिंग डिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है, या शिफ्टिंग आप इसको बोल सकते हो, ठीक है। ये आपके पास क्या होती है, शिफ्टिंग डिस्टेंस होती है, क्योंकि ओरिजिनल कर्व तो ये था हमारे पास, लेकिन हमने जो ड्रॉ किया वो ये किया, ठीक है। तो ये वाला और ये वाला जो पोर्शन होता है, इनके दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, शिफ्टिंग डिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है। और ये ऊपर वाला जो कर्व है इसको शिफ्टिंग कर्व भी बोलते हैं, सही है। तो यहाँ पे गाइस आप चीज़ ये नोटिस कर रहे होगे, ये देखो ये आपके पास ट्रांजिशन कर्व गया, यहाँ पे ए बी क्या है हमारे पास, शिफ्टिंग है, तो जो ट्रांजिशन कर्व है वो शिफ्टिंग को क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है। जो ट्रांजिशन कर्व है वो शिफ्टिंग को क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है। साथ ही गाइज यहाँ पे आपको एक चीज़ ये भी नोटिस करने वाली है कि अगर ये पूरा का पूरा हमारा ट्रांजिशन कर्व है, ये पूरा क्या है हमारा ट्रांजिशन कर्व है, तो ये जो ट्रांजिशन कर्व में शिफ्ट है, ठीक है, ये जो शिफ्ट है ये क्या करती है, इस ट्रांजिशन कर्व को क्या करती है, बाइसेक्ट करती है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों के दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाते हैं हमारे, सही हो जाते हैं। जो पहला स्टेटमेंट है कि शिफ्ट बाइसेक्ट करेगी ट्रांजिशन कर्व को, और दूसरा स्टेटमेंट है कि ट्रांजिशन कर्व बाइसेक्ट करेगा शिफ्ट को, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को यहाँ से ध्यान रखनी है। गाइस देखो ये क्वेश्चन जो होते हैं ना थोड़े से विजुअलाइजेशन पे डिपेंड करने वाले क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। देखो आज मैं एस्ट्रोनॉमी के क्वेश्चन आप लोग कराने वाला हूँ, तो वो एस्ट्रोनॉमी के क्वेश्चन जो होते हैं ना वो भी विजुअलाइजेशन पे ज़्यादा डिपेंड करते हैं कि आप कितना चीज़ों को विजुअलाइज कर पा रहे हो, ठीक है। तो उसके ऊपर ज़्यादा डिपेंड करते हैं क्वेश्चन, ठीक है। चलो देखो इस क्वेश्चन की बात करेंगे, इस क्वेश्चन नंबर 168। एक बार बताना कि क्वेश्चन आपको प्रॉपर विजिबल हो रहे हैं या नहीं। अगर क्वेश्चन थोड़े लो विजिबल हो रहे हैं या किसी तरीके की प्रॉब्लम है ना, तो एकदम लेक्चर के बाद यार कमेंट जरूर कर देना, ठीक है, ताकि मुझको पता लग पाए। मैंने थोड़े से चेंजेस करने की कोशिश करी है, तो अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम हो तो एक बार कमेंट ज़रूर कर देना, ठीक है। देखो गाइस इस क्वेश्चन में कह रहा है the maximum value of centrifugal ratio on road and railway respectively I taken as. Guys यहाँ पे चार ऑप्शन आप लोगों को दे रखे हैं और सेंट्रीफ्यूगल जो रेशियो होता है आप लोगों के पास उसकी मैक्सिमम वैल्यू आप लोगों को बतानी कितनी होगी रोड के केस में एज वेल एज रेलवे के केस में। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि सेंट्रीफ्यूगल रेशियो होता क्या है। वैसे मैं आप लोगों को हाईवे इंजीनियरिंग में ये समझा चुका हूँ, जो मैंने Gupta and Gupta book के हाईवे के क्वेश्चन कराए थे वहाँ पे आप लोगों को प्रॉपर तरीके से बताया था, ठीक है। लेकिन एक बार यहाँ से भी हम आपको क्लियर करेंगे, ठीक है। देखो इसका जो सही आंसर हो जाता है वो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। पहले तो ये समझ लो कि जो सेंट्रीफ्यूगल रेशियो होता है वो आपका क्या होगा, रोड के लिए वन बाई फोर होगा मैक्सिमम और रेलवे के लिए जो मैक्सिमम होगा वो वन बाई एट होगा। चलिए देखते हैं किस तरीके से होता है, ठीक है। वैसे तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी मैं आप लोग कोशिश करता हूँ क्लियर कराने की। देखो सुपर एलिवेशन आप लोगों ने टर्म सुना होगा, सुपर एलिवेशन जिसको आप कैंट भी बोलते हो, ठीक है, जिसको आप बैंकिंग भी बोलते हो, ठीक है, ये चीज़ आप लोगों को पता होगी, जिसको आप कैंट भी बोलते हो और बैंकिंग भी बोलते हो, ठीक है। तो गाइस होता क्या है कि इसमें हमको एक एंड को क्या करना होता है, उसको हाई या हाई राइज उसको करना होता है, ठीक है, राइज करना होता है, क्योंकि हमारा जो होता है आउटवर्ड डायरेक्शन में एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो होता है वो एक्ट कर रहा होता है, जिसके इफेक्ट को हमको कम करने के लिए क्या होता है, ठीक है, जिससे कि हमारा जो व्हीकल है वो ओवरटर्न ना कर पाए, उसके लिए हमको क्या करना होता है, ये सुपर एलिवेशन हमको प्रोवाइड कराना होता है, ठीक है। तो देखो गाइस इसको सुपर एलिवेशन प्रोवाइड कराने के लिए हमारे पास क्या होता है, जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है उसका फॉर्मूला हमारे पास होता है P is equal to M V square upon R. अब देखो भाई जब व्हीकल आपके पास है तो वेट तो उसका डाउनवर्ड लग रहा होगा, वेट तो उसका प्रॉपर डाउनवर्ड एक्ट कर रहा होगा ना व्हीकल का। और हमको पता है कि हम बेसिक सा पढ़ते आ रहे हैं टेंथ क्लास से कि वेट जो होता है हमारे पास वो कितना होता है, W is equal to M G होता है, क्लियर। अब जब आप यहाँ से एम की वैल्यू निकालोगे तो कितना आ जाएगा गाइस, डब्ल्यू अपॉन जी आ जाएगा, प्रॉपर डब्ल्यू अपॉन जी आ जाएगा। तो हमने क्या करा, यहाँ पर इस एम की जगह वैल्यू पुट कर दी डब्ल्यू अपॉन जी, और जब हमने इसको सोल्व करा तो सोल्व करके हमने यहाँ से एक वैल्यू फाइंड आउट करी जिसको हमने पी अपॉन डब्ल्यू कहा, और V square is equal to G V square upon G R के वो इक्वल आया। तो पी अपॉन डब्ल्यू जो रेशियो आता है ना, जिसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और वेट का रेशियो बोलते हैं, ठीक है, तो ये जो रेशियो आता है ना इसी को हम बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल रेशियो। इसी को हम क्या बोलते हैं गाइस, सेंट्रीफ्यूगल रेशियो। ये आप लोगों को ध्यान रखना। तो इसकी जो वैल्यू होती है वो हमको हेल्प करती है इस व्हीकल को ओवरटर्न करने से, या फिर जो व्हीकल की ओवरटर्निंग और स्किडिंग होती है ना उससे बचाने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो स्किडिंग में तो फ्रिक्शन काम करता है, तो ओवरटर्निंग में हमको इसको देखना होता है सेंट्रीफ्यूगल रेशियो को, ठीक है। तो इसी सेंट्रीफ्यूगल रेशियो के बारे में हमसे पूछा गया है क्वेश्चन में। तो यहाँ पे देखो ये लिखा हुआ भी है, ठीक है, इसको सेंट्रीफ्यूगल रेशियो हम कहते हैं। तो गाइस ये सेंट्रीफ्यूगल रेशियो जो होता है इसको आप एक बार नोटिस करो, ठीक है। ये देखो सारा का सारा कंटेंट मेड ईजी का है तो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे देखो मैक्सिमम वैल्यू सेंट्रीफ्यूगल रेशियो की जो आप लोगों के पास होती है one by four and one by eight होती है, ठीक है। तो वन बाई फोर जो होती है वो किसके लिए होती है, रोड के लिए होती है, ठीक है। और वन बाई फोर एट जो होती है वो किसके लिए होती है, रेलवे के लिए होती है। वन बाई फोर रोड के लिए होती है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये लिखा हुआ सेंट्रीफ्यूगल रेशियो जो रोड के लिए होगा वो वन बाई फोर होगा, और जो आपका सेंट्रीफ्यूगल रेशियो होगा रेलवे के लिए वो कितना होगा गाइस, वन बाई एट होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है, डायरेक्ट इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जाता है, सही। चलो एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें गाइस। एक बार बता जरूर देना यार कि प्रॉपर विजिबल हो रही हैं चीज़ें, नहीं हो रही हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे इस क्वेश्चन नंबर 169। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें कह रहा है कि ionic ionic line is the line joining points having. Guys देखो दो तीन तरीके की लाइंस होती है हमारे पास, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमसे जो बात कर रहा है आइगोनिक लाइन की बात कर रहा है। गाइस आइगोनिक लाइन ये वो लाइन होती है जो आपकी अर्थ, जो हमारा ग्लोब होता है, ठीक है, अगर मैं सिंपल बात करूँ ग्लोब होता है, उस ग्लोब पर प्रेजेंट होती है वो, उनमें से एक तरीके की लाइन होती है जो आप लोगों ने पढ़ी होंगी, लॉन्गिट्यूड, लैटिट्यूड, ठीक है, ये सारी चीज़ें बताऊंगा क्या होती हैं, बट अभी उन्हीं में से एक हमसे पूछा आइगोनिक लाइन। तो गाइज आप लोगों को बताना कि जो आइगोनिक लाइन होती है वो कौन सी लाइन होती है, ठीक है, जो ज्वाइन करती है जिसमें जीरो डिक्लिनेशन होता है, मिनिमम डिक्लिनेशन होता है, मैक्सिमम डिक्लिनेशन होता है या सेम डिक्लिनेशन होता है, ठीक है। अब देखो जो लोग हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं वो सोच रहे होंगे सर डिक्लिनेशन क्या होता है। तो देखो भाई डिक्लिनेशन भी मैंने आप लोगों को क्लियर कराया था, मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर ये हमारा ट्रू नॉर्थ है और ये हमारा ट्रू साउथ है, तो इससे अगर कोई भी हमारा उस पर्टिकुलर जोन में जहाँ पर आप सर्वे करने के लिए गए हो और वहाँ पर कोई आपको ऐसा एलिमेंट या कोई ऐसा सब्सटेंस प्रेजेंट होता है जो आपकी कंपास की मैग्नेटिक निडल को इफेक्ट करता है, जिसकी वजह से आपका जो ट्रू नॉर्थ था वो मैग्नेटिक नॉर्थ में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये जो आपका डिफरेंस आता है इसको हम क्या बोलते हैं, डिक्लिनेशन बोलते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पे हमसे पूछा है कि जो आइगोनिक लाइन आप लोगों के पास होती है गाइज, उस आइगोनिक लाइन में आप लोगों को बताना है वो किस तरीके से रिलेटेड होती है डिक्लिनेशन से। तो गाइज मैं आप लोगों को बता दूँ जो आपके पास आइगोनिक लाइन होती है वो क्या होता है, उसमें जीरो डिक्लिनेशन होता है। अच्छा सर इसका मतलब क्या है कि जो डिक्लिनेशन था वो जीरो हो गया, मतलब जो आपके पास डिक्लिनेशन आता है वो जीरो हो गया।
सर डिक्लिनेशन जीरो होगा तो इसका मतलब कुछ इस तरीके से नहीं हो जाएगा। ये देखो, ये आपके पास ट्रू नॉर्थ था, ये साउथ था, तो ये डिक्लिनेशन वाला पोर्शन होता है। जब ये डिक्लिनेशन वाला पोर्शन जीरो हो जाएगा तो ये लाइन कहाँ पर ट्रू नॉर्थ पे शिफ्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब सर ऐसे हो गया कि जब डिक्लिनेशन जीरो हो गया तो जो हमारा ट्रू नॉर्थ था और जो हमारा ट्रू साउथ था, तो मैग्नेटिक नॉर्थ भी इसी के ऊपर आ जाएगा, यानी कि दोनों कोइंसाइड कर जाएंगे। तो एक तरीके से जो आपकी आइगोनिक लाइन हो गई सर, वो लाइन हो गई जो आपके ट्रू नॉर्थ को और ट्रू साउथ को ज्वाइन करती है। मैंने कहा हाँ भाई बिल्कुल सही सोच रहे हो आप, अगर ये सोच रहे हो तो आपका आइगोनिक लाइन जो होता है उसमें जीरो डिक्लिनेशन होता है और जो आपका क्या करती है ट्रू नॉर्थ और साउथ को आपका कनेक्ट करती है। क्लियर है? चलो एक बार डायग्राम से आप लोग क्लियर कराता हूँ, डेफिनेशन भी आप लोग के लिए लेकर के आया हूँ, ठीक है। देखो दो तरीके की लाइन होती है, एक आइगोनिक लाइन और एक आइसोजोनिक लाइन, ठीक है। तो दोनों की बात करेंगे, आइसोगोनिक और आइगोनिक, ठीक है। तो देखो गाइस यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे हम जो क्वेश्चन में पूछा था आइगोनिक लाइन। तो इस आइगोनिक लाइन की डेफिनेशन पढ़ो। The line connecting points at which there is no variation between the true north and magnetic north is called isogonic line. Guys जब आपका क्या होता है, जो ट्रू नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ में कोई भी आपका डिफरेंस नहीं होता है, कोई भी डिक्लिनेशन नहीं होता है, तो उसको आप क्या बोलते हो, आइगोनिक लाइन बोलते हो, जैसे कि मैंने आप लोगों को अभी बताया, ठीक है। उसके बाद देखो गाइस जो आपके पास आइसोगोनिक लाइन होती है, the amount and the declination of variation which change slightly from the time to time are shown uh, on most uh, aeronautical charts as broken magnitude lines called the isogonic line. Guys ये आपकी आइसोगोनिक लाइन जो होती है, इसका जो आपका डिक्लिनेशन या एक तरीके से आप ये मान सकते हो कि जो उसमें वेरिएशन होता रहता है वो क्या होती है, अमाउंट जो होती है वो टाइम टू टाइम या फिर जियो जो आपका जियोग्राफिकल फीचर्स होते हैं, जियोलॉजिकल पोजीशन होती है, उसके अकॉर्डिंग क्या होती है, चेंज होती रहती है, ठीक है। ये चीज़ आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं गाइस। देखो यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से एक डायग्राम मैंने और आप लोगों को समझाने के लिए इंक्लूड किया है। ये आइगोनिक लाइन आप लोगों के पास है, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा हो जीरो डिग्री, ठीक है। जीरो डिग्री आप लोगों को पता है जो हमारे पास ट्रू नॉर्थ और साउथ होता है वहीं पर हमको मिलता है, ठीक है। जीरो डिग्री आप लोगों को शो हो रहा होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें एक बार। चलो गाइस देखो नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा है क्वेश्चन नंबर 117। I think आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि आज का लेक्चर जो है थोड़ा सा विजुअलाइजेशन पर डिपेंड है, तो आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। For a circumpolar star the declination must be. Guys आप लोगों को बताना है कि सरकमपोलर स्टार होते हैं, अभी आपको यही समझ नहीं आएगा कि सर सरकमपोलर स्टार क्या होते हैं। डिक्लिनेशन तो मैंने आप लोगों को समझा दिया कि सरकमपोलर स्टार जो होते हैं उनका डिक्लिनेशन जो होना चाहिए वो इक्वल होना चाहिए को लैटिट्यूड के, या फिर मोर देन होना चाहिए को लैटिट्यूड से, लेस देन होता है को लैटिट्यूड से, या none any of the above, ये इनमें से कोई सा भी सही हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे आपको दो नए टर्म्स मिले इस क्वेश्चन में देखने को, एक तो मिला आपको सरकमपोलर स्टार और एक देखने को मिला आपको को लैटिट्यूड। तो गाइस आपको मैं बता दूं कि सरकमपोलर स्टार क्या होते हैं और को लैटिट्यूड क्या होते हैं, तब हम इस क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे। लेकिन अभी फिलहाल मैं आप लोगों को आंसर बता देता हूं। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है। जो आपका सरकमपोलर स्टार होता है उसका जो डिक्लिनेशन होता है वो आपका ज़्यादा होता है, ठीक है, को लैटिट्यूड से, ठीक है। को लैटिट्यूड से क्या होता है आपका डिक्लिनेशन ज़्यादा होता है, ये चीज़ आप लोग याद रखोगे, ठीक है।
डिक्लिनेशन क्या होता है, मोर होता है, मस्ट बी मोर किससे, कोलैटिट्यूड से। चलो एक बार बताते हैं कोलैटिट्यूड और डिक्लिनेशन क्या होता है, ये सारी चीज़ें। उससे पहले गाइस देखो, मैंने आप लोगों को बताया था थोड़ा सा आज हमको ज्योग्राफी पढ़नी ही पड़ेगी और उसमें हमें बहुत मज़ा आने वाला है, तो परेशान मत होना, एक एक चीज़ों को बहुत प्यार के साथ समझते रहना। ये आप लोगों को अर्थ शो हो रही होगी गाइस। इस अर्थ पे क्या है, आप लोगों को पता है कि जो आपकी अर्थ है वो twenty three hold one by two degree tilted है, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री अपनी अक्ष पर झुकी हुई है, ठीक है। अच्छा गाइस, ये आपकी एक्सिस होती है रोटेशन की, यानी कि जिसके अबाउट आपकी जो अर्थ है वो रोटेट करती है। और एक तरफ आप लोगों को दिख रहा होगा इस अर्थ पे कुछ आप लोगों को लाइन्स हो रही होंगी गाइस। तो जो लाइन्स हो रही हैं, एक बार मैं आप लोगों को वो बताता हूँ। ये देखो, ये जो आप लोगों को लेटी हुई लाइन दिख रही होंगी ना, ये वाली देखो, ये वाली जो लेटी हुई लाइन आप लोगों को इस तरीके की दिख रही होंगी, ठीक है। तो गाइस ये जो लेटी लाइन आपको दिख रही है, इनको हम बोलते हैं लॉन्ग लैटिट्यूड। इनको हम क्या बोलते हैं गाइस, लैटिट्यूड बोलते हैं, ठीक है। और देखो ये जो आपको इस तरीके से लाइन दिख रही होंगी जो नॉर्थ और साउथ पोल को कनेक्ट कर रही होंगी, ठीक है, वो हमारे पास होती है लॉन्गिट्यूडनल लाइंस। कौन सी होती है गाइस, लॉन्गिट्यूडनल लाइंस। क्लियर है। चलो उसके बाद देखो ये जो लैटिट्यूड लाइंस होती हैं, इनमें से एक ऐसी लाइन होती है जो पूरी अर्थ को क्या करती है, दो पार्ट्स में इक्वली दो पार्ट्स में डिवाइड करती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इक्वेटर बोलते हैं। जिसको हम क्या बोलते हैं गाइस, इक्वेटर बोलते हैं। ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए। देखो यही सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को इसमें डेफिनेशंस में भी लिख करके दी हैं, इनका कोई मतलब नहीं बनता है पढ़ने का, ठीक है। आपको टेलीग्राम पर सारा ये मैं आपको अभी प्रोवाइड करा दूंगा कंटेंट, तो वहाँ से पढ़ लेना, ठीक है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। देखो गाइस अब क्वेश्चन की बात करेंगे, जो हमसे क्वेश्चन में कहा था कि आपका जो कोलैटिट्यूड होता है वो क्या होता है। देखो यहाँ पे देखो गाइस, होता क्या है कि जो अर्थ होती है ना, अर्थ, ठीक है, अर्थ को ही, अर्थ के सेंटर को मान करके हम क्या करते हैं, जितने भी हमारे प्लेनेट प्रेजेंट है इस आपका जो सोलर सिस्टम है, उनको हम क्या करते हैं, एक ऐसे सर्किल हम मान करके चलते हैं, एक फिक्स डिस्टेंस पे एक ऐसा सर्किल ड्रॉ करते हैं जिसमें वो सारे कवर हो जाएं, ठीक है। अगर वो सारे के सारे जिस सर्किल में कवर होते हैं उसको हम बोलते हैं सेलेस्टियल स्फीयर। क्या बोलते हैं उसको, सेलेस्टियल स्फीयर हम उसको बोलते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप लोग याद रखना। साथ ही देखो उसमें क्या होता है, ये हमारे पास नॉर्थ वाला पोल है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास क्या है कि यहाँ पर हम प्रेजेंट है, तो ये हमारे पास क्या है, एक जो हमारे पास स्टार था, कौन सा स्टार था, सरकमपोलर स्टार था, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दूंगा ये आपके पास क्या होता है, डिक्लिनेशन होता है। ये आपके पास क्या होता है, डिक्लिनेशन। तो ये जो सरकमपोलर स्टार होते हैं ये जो कभी भी फिक्स नहीं रहते हैं, इनकी पोजीशन क्या है, फिक्स नहीं रहती, ये इनकी पोजीशन क्या रहती होती रहती, चेंज होती रहती है, ठीक है। ये क्या होते हैं, जैसे कि आप लोगों को नाम से क्लियर हो, सरकमपोलर तो कहीं ना कहीं पोलर के आसपास ही रहते होंगे। तो क्या ये पोलर के आसपास क्या करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं। और ये वाली जो डिस्टेंस होती है इसको हम डिक्लिनेशन बोलते हैं, और ये वाली जो डिस्टेंस होती है उसको हम कोलैटिट्यूड बोलते हैं, ठीक है। यानी कि पोल से जो डिस्टेंस होगी, ठीक है, वो क्या होगी हमारे पास, कोलैटिट्यूड होगी, कोलैटिट्यूड होगी। और ये जो डिस्टेंस होगी इसको हम डिक्लिनेशन बोलेंगे। समझते रहना इतनी चीज़।
अब देखो ये जो आपके पास डिक्लिनेशन होता है, ठीक है, ये क्या होता है, ज़्यादा होता है। डिक्लिनेशन क्या होता है, ज़्यादा होता है किससे, को लैटिट्यूड से, क्योंकि नाम से क्लियर हो रहा है सरकम पोलर स्टार है। तो देखो यहाँ पे ये स्टार जो है ये यहाँ पे प्रेजेंट है, बट ये क्या होता है कि जो पोलर होते हैं उसके आसपास ज़्यादा प्रेजेंट रहते हैं। तो इस तरीके से ये चीज़ आप याद रखोगे कि सरकम पोलर स्टार के केस में जो डिक्लिनेशन होता है वो ज़्यादा होता है as compare to co latitude, ये चीज़ आप लोग याद रखोगे, ठीक है। और अगर मैं डिक्लिनेशन की बात करूँ तो इनमें ये रिलेशन भी होता है, ठीक है, कि अगर यहाँ पे आप प्रेजेंट हो और ये आपके पास क्या है, नॉर्थ पोल है, और ये अगर आप इतना घूम करके आओगे तो ये एंगल कितना हो गया, पूरा 90 डिग्री हो गया, ठीक है। तो यहाँ से अगर इसकी पोजीशन आप देखोगे तो इसकी पोजीशन को अगर आप देखोगे तो अल्फा है, तो इधर का जो को लैटिट्यूड बचता है 90 माइनस अल्फा बचता है, ठीक है। ये चीज़ भी आप याद रखना है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, काफ़ी अच्छे से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को, ये सारी चीज़ें आपको विजुअलाइज करनी ही पड़ेंगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाओ गाइस, ये क्वेश्चन भी अच्छा है, क्वेश्चन नंबर 171। इसमें कह रहा है कि for a star at its upper transit, ठीक है, the local sidereal time is equal to. Guys अब देखो यहाँ पे कह रहा है कि एक स्टार है आपका, वो कहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है, अपर ट्रांजिट, अपर ट्रांजिट में एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए आप लोगों को बताना है कि जो लोकल साइडरियल टाइम होगा वो इनमें से किससे रिलेटेड होगा, ठीक है। H A of the star होगा, डिक्लिनेशन ऑफ स्टार होगा, R A of the star होगा, या नन ऑफ the above होगा, ठीक है। सब लोग सही आंसर करेंगे जिसका सही आंसर क्या होगा। देखो इसमें अब आप लोगों को ये समझना होगा कि अपर ट्रांजिट क्या होता है। अच्छा सर अपर ट्रांजिट होता है तो क्या कोई लोअर ट्रांजिट भी होता है क्या? मैं कहूँगा हाँ भाई देखो लोअर ट्रांजिट भी होता है, अपर ट्रांजिट भी होता है, इसको हम समझेंगे, ठीक है। और एक जो होता है हमारे पास वो साइड रियल टाइम होता है, और एक हमारे पास जो होता है वो ट्रॉपिकल टाइम होता है। कौन सा होता है? ट्रॉपिकल ईयर होता है, और एक साइड रियल ईयर होता है। इनको भी समझेंगे क्या होता है, ठीक है। लेकिन अभी आप ये समझो, क्वेश्चन में आपसे ये कहा है कि अपर ट्रांजिट के केस में आप लोगों को याद रखना है जो आपका लोकल साइड रियल टाइम होगा वो इक्वल होगा किसके, जो आपका R A of the star होगा। आर ए क्या होता है, right ascension, right ascension of the star, ठीक है। Right ascension of the star जो होगा उसके इक्वल होगा आपका लोकल जो साइड रियल टाइम होगा, ठीक है। चलो एक बार सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं और सारी चीज़ें हम देखते हैं, ठीक है। चलो गाइस देखो यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे स्टार एट द ट्रांजिट. यहाँ पे transit position, star at the transit position, ठीक है, ये आप लोगों से हो रहा होगा। तो यहाँ पे गाइस सबसे पहले कह रहा है कि अपर ट्रांजिट पोजीशन, यहाँ पे देखो सबसे पहले कह रहा है कि अपर ट्रांजिट पोजीशन, यहाँ पे कह रहा है कि when a star crossing observer meridian, when a star crossing observer meridian near the zenith is called upper transit position. उसको हम क्या बोलते हैं गाइस, अपर ट्रांजिट पोजीशन बोलते हैं। अब देखो यहाँ पे दो टर्म आए, एक तो ऑब्जर्वर मेरिडियन आया और एक आपके पास जेनिथ आया। अब इन दोनों को हम समझेंगे क्या होता है ऑब्जर्वर मेरिडियन और क्या होता है आपके पास जेनिथ, तब जा करके आपको अपर ट्रांजिट समझ में आएगा, ठीक है। देखो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया गाइस, होता क्या है कि आपकी ये अर्थ है, ठीक है, तो इस अर्थ से हम क्या करते हैं, एक सेलेसियल हम स्पेयर ड्रॉ करते हैं। सेलेसियल स्पेयर मैंने आप लोगों को बताया कि वो ऐसा स्पेयर होता है जो आपकी जो सौर सौरमंडल या फिर जो आपका सोलर सिस्टम होता है उसके सभी जो बॉडीज़ होती हैं उनको कनेक्ट कर लेता है, ठीक है। ऐसी लाइन होती है जो सब उसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है, एक फिक्स डिस्टेंस पर वो आपकी होती है। अब देखो गाइस, ये जो आपने सेलेस्टियल स्फीयर ड्रॉ किया है, इसकी जो लाइन होती है इसी को हम बोलते हैं ऑब्जर्वर मेरिडियन। सबसे पहली चीज़ तो आप ये याद रखोगे जो आपके पास ऑब्जर्वर मेरिडियन होता है, ये जो लाइन आप लोगों की होती है इसी को हम बोलते हैं ऑब्जर्वर मेरिडियन। अब देखो अगर आप अर्थ पे प्रेजेंट हो, मान लो अर्थ पे आप यहाँ पे खड़े हो, ठीक है, तो आपके अगर मैं सर के ऊपर से, ठीक है, आप जहाँ पर भी हो किसी भी पोजीशन पे, अर्थ की चाहे किसी भी पोजीशन पे हो, और मैं आपके क्या है बिल्कुल आपके सर के ऊपर से परपेंडिकुलर डाल दूँ, ठीक है, सर के ऊपर से परपेंडिकुलर डाल के जो आपका ये ऑब्जर्वर मेरिडियन है या फिर जो सेलेस्टियल स्फीयर है, इस पर जो आपका ये पॉइंट मिलता है, ठीक है, जो अपर पॉइंट मिलता है, इसको हम क्या बोलते हैं, जेनिथ बोलते हैं। और साथ ही आप लोगों को ये बता दूँ, अगर आप सेम इसी तरीके से नीचे आ जाओ तो आपको जो पॉइंट मिलता है उसको नादिर बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं, नादिर। आप कहोगे सर ये सारे पॉइंट पढ़ने पड़ेंगे क्या? हाँ भाई, ये सारे पॉइंट आप लोगों को याद करने पड़ेंगे। देखो मैं काफ़ी अच्छे से कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को ये चीज़ें क्लियर कराने की, ठीक है, जितना मुझसे हो सकता है। देखो विजुअलाइज करना ही पड़ेगा इतनी चीज़ें को, ठीक है। तो अब इस डेफिनेशन को पढ़ो, अब आपको समझ में आएगा। When a star crossing observer meridian near the zenith is called upper transit position. यानी कि गाइज अगर ये आपके पास सेलेस्टियल स्फीयर था तो इसमें क्या है कि अगर कोई भी स्टार आपका क्या करता है ऑब्जर्वर मेरिडियन को जेनिथ के आपके आसपास अगर क्रॉस करता है तो उसको आप क्या बोलते हो, अपर ट्रांजिट बोलते हो। और लोअर ट्रांजिट के केस में क्या होता है, अगर वो आपका क्या करता है, देखो लोअर ट्रांजिट भी पढ़ लो, when a star is crossing observer meridian opposite to the zenith is called the lower transit. यानी कि अपोजिट टू the zenith कहाँ चले जाओगे आप, नाई इसमें चले जाओगे नादिर में, नादिर में चले जाओगे ना, तो अगर इसके आसपास कहीं है उसको क्या करता है, कट करता है कोई भी स्टार, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, लोअर ट्रांजिट बोल देते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप लोग को याद रखनी। ऑब्जर्वर मेरिडियन क्या होता है, सेलेस्टियल स्फीयर क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। सेलेस्टियल ओरिजिन होता है, ठीक है, जो आपका जिसका सेंटर जो होता है सेलेस्टियल ओरिजिन का और जो आपका सेलेस्टियल स्फीयर का सेंटर सेम होता है जो अर्थ का होता है, ठीक है। ये आपके पास ऑब्जर्वर मेरिडियन होती है और इसमें वर्टिकल सर्किल जो होते हैं कुछ इस तरीके के होते हैं जो आपके क्या करते हैं जेनिथ पॉइंट को और जो नादिर पॉइंट होता है उसको कनेक्ट करते हैं, ठीक है। ये चीज़ भी आप लोग को याद रखनी है, क्लियर। चलो उसके बाद गाइस देखो नेक्स्ट जो हमसे क्वेश्चन में पूछा था, देखो वो भी मैं क्लियर कर रहा हूँ। मैंने आप लोगों को बताया दो तरीके के टाइम हमारे पास होते हैं, ट्रॉपिकल ईयर होता है, एक सिडरल ईयर होता है। तो पहले मैं आपको बता दूं ट्रॉपिकल ईयर वो ईयर होता है आपके ऊपर जिसके ऊपर क्या करता है आपके सीजन्स डिपेंड करते हैं। सीजन्स का मतलब होता है जैसे कि आपके जो डिपेंड होते रहते हैं ना, मौसम चेंज होते रहते हैं, ठीक है, एक तरीके से वो आपके पास क्या होता है ट्रॉपिकल ईयर होता है, ठीक है। अच्छा सिडरल ईयर कौन सा होता है, साइड रियल ईयर कौन सा होता है, तो guys sidereal year, sidereal year वो ईयर होता है जिसमें आपकी जो अर्थ होती है वो सन का एक जो रेवोल्यूशन होता है इसको पूरा करती है, ठीक है। और आप लोगों को ये याद रखना है जो साइड रियल होता है आप लोगों का वो क्या होता है ट्वेंटी मिनट ज़्यादा होता है, ट्वेंटी मिनट ज़्यादा होता है किससे, ट्रॉपिकल ईयर से। दोनों चीज़ें याद रखना, क्वेश्चन बनता है। जो साइड रियल ईयर होता है वो ट्वेंटी मिनट ज़्यादा होता है किससे, ट्रॉपिकल ईयर से। ये चीज़ आप लोग को याद रखनी, ठीक है। अभी कहोगे सर आप क्वेश्चन में जो पूछा था उससे रिलेटेड तो आप लोगों ने कुछ बताया ही नहीं अभी, तो देखो अभी क्वेश्चन में चलते हैं। उसमें हमसे कहा था कि आपका जो स्टार है वो अपर ट्रांजिट में है, हमने कहा भाई ठीक है कोई बात नहीं, स्टार हमारा अपर ट्रांजिट में रहने दो। तो देखो मैं आप लोगों के लिए डायग्राम लाया हूँ। यहाँ पे देखो ये स्टार आपका अपर ट्रांजिट में है क्योंकि ये नॉर्थ सेलेस्टियल पोल है जिसको हम जेनिथ भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये क्या है, अपर जो स्टार है वो कहाँ पर है, अपर ट्रांजिट में है। तो इसके लिए आपसे पूछा था कि जो लोकल साइडरियल टाइम होता है वो किसके इक्वल होता है। तो देखो जो लोकल साइडरियल टाइम होता है, जो आपका राइट एसेसन होता है ना, राइट एसेसन, ठीक है, जो राइट एसेसन होता है इसके क्या होता है, इक्वल होता है। इसके क्या होता है, इक्वल होता है। जो आपका क्या होता है, जो मैंने अभी आप लोगों को बताया, जो लोकल साइडरियल टाइम होता है वो क्या होता है, जो राइट एसेसन टाइम होता है, यहाँ से यहाँ तक का जो टाइम होता है उसके इक्वल होता है, ठीक है। और ये भी मैंने आप लोगों को अभी बताया था कि ये जो आपका स्टार होता है, ये वाला पॉइंट जो होता है वो डिक्लिनेशन होता है, और ये वाली जो डिस्टेंस होती है क्या होती है, को लैटिट्यूड होती है, ठीक है। I think आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। थोड़ी सी गाइस ये याद करने वाली चीज़ें भी हैं क्योंकि ये जो हमारा सब्जेक्ट है वो एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे है, ठीक है। तो एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे से कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। यहाँ पे देखो the limiting, the limiting minimum declination of a circumpolar star having latitude 4 degree north is. Guys देखो आप लोगों से क्या कह रहा है कि आपको लिमिटिंग मिनिमम डिक्लिनेशन बताना है कितना होगा यदि आपके पास जो सरकमपोलर स्टार है, अभी बताया था पोलर के आसपास होते हैं, तो उसका जो लैटिट्यूड है वो कितना है, 4 डिग्री नॉर्थ है, ठीक है। आप कहोगे सर ये लिमिटिंग मिनिमम डिक्लिनेशन क्या होता है। देखो भाई डिक्लिनेशन तो मैंने आप लोगों को बता दिया था, जो आपका लिमिटिंग मिनिमम डिक्लिनेशन होता है ना, इसी को हम बोलते हैं को लैटिट्यूड। इसी को क्या बोलते हैं, को लैटिट्यूड बोलते हैं। ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी। और मैंने बताया को लैटिट्यूड क्या होता है, अगर ये डिक्लिनेशन आप लोगों के पास कितना है, अल्फा 40 डिग्री है, तो को लैटिट्यूड कितना हो जाएगा, 90 माइनस के अल्फा, यानी कि 90 माइनस के 40। और जब 90 माइनस के 40 करोगे आप तो भाई मुझसे ज़्यादा आप लोगों को पता है कितना आ जाएगा, 50 सही आंसर आ जाएगा आप लोगों का, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोगों को याद रखनी, अभी मैंने आप लोगों को ऊपर बता दी थी, ठीक है। चलो यहाँ पे देखो गाइस डिक्लिनेशन क्या होता है, को डिक्लिनेशन क्या होता है, को डिक्लिनेशन या मिनिमम लैटिट्यूड डिक्लिनेशन या मिनिमम लिमिटिंग मिनिमम डिक्लिनेशन, ये सब इसी को बोलते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाओ गाइस। ये देखो इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग करेंगे, सही करेंगे। यहाँ पे कह रहा है the relation between the tropical year Y T and sidereal year S Y is. Guys आप लोगों को बताना है जो ट्रॉपिकल ईयर आप लोगों का होता है वाई टी और जो साइडरियल ईयर होता है उनमें क्या रिलेशन होता है। मैंने अभी आप लोगों को बताया था जो साइडरियल ईयर होता है वो क्या होता है, ट्रॉपिकल ईयर से 20 मिनट ज़्यादा होता है, ट्रॉपिकल ईयर से 20 मिनट ज़्यादा होता है, यानी कि साइडरियल ईयर क्या होता है, ज़्यादा होता है किससे, ट्रॉपिकल ईयर से। तो कितना ज़्यादा होता है, 20 मिनट ज़्यादा होता है। तो बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है। गाइस ये काफ़ी डिफिकल्ट होता है इसको समझाना, जो चीज़ मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इसको बहुत मुश्किल होता है समझाना, ठीक है।
इतनी मुश्किल से आप लोगों के लिए इमेज कलेक्ट करी है, काफ़ी मेहनत लगी इस लेक्चर को। अगर आपको चीज़ें क्लियर हुई हो थोड़ी भी, अगर समझ लो आपको, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि इस लेक्चर से अगर आपको 80% भी क्लियर हुआ है ना तो मेरी मेहनत सफल हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि काफ़ी मुझे खुद को भी मतलब ये समझने में काफ़ी टाइम लग गया, ठीक है। क्योंकि जनरली हम क्या करते हैं, जो एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे होता है उसको हम स्किप कर देते हैं, ठीक है। ये मैं आपको बता ही चुका हूँ। जो साइडरियल ईयर होता है वो ट्वेंटी मिनट ज़्यादा होता है किससे, ट्रॉपिकल ईयर से, ठीक है। चलो यहाँ पे आ जाओ गाइस, क्वेश्चन नंबर 174। इसमें कह रहा है कि a star has the declination, declination आप लोगों को दे रखा है 55 डिग्री नॉर्थ। हमने कहा ठीक है कोई बात नहीं। Its upper, upper, its upper culmination is in, is in the zenith of the place, the latitude, the altitude of the lower declination is. Guys आपको लोअर डिक्लिनेशन का एल्टीट्यूड बताना है कितना होगा यदि आपके पास उसका जो स्टार का डिक्लिनेशन है वो कितना है, 55 डिग्री है। यानी कि कुछ इस तरीके से आप लोगों से नहीं कह रहा है कि आप लोगों के पास जो डिक्लिनेशन है इस तरीके से, अगर ये स्टार है, यहाँ पे स्टार है तो उसका डिक्लिनेशन आप लोगों को दे दिया कितना, 55 डिग्री, ठीक है। कितना दे दिया, 55 डिग्री आप लोगों को दे दिया। और ये आपसे पूछा है तो कितना हो जाएगा, टोटल 90 होता है तो 90 माइनस के 55 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 35 आ जाएगा ना। तो बिल्कुल इसका जो सही आंसर हो जाता है आप लोग के पास वो कितना हो जाता है, 35 हो जाता है, ठीक है। बी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है। तो आई थिंक गाइज आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर सारी चीज़ें क्लियर हो गई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना। आप लोग वीडियो को बहुत कम लाइक करते हो। और एक बार विजिबल बताना यार, मुझे ऐसा लग रहा है कि चीज़ें कम विजिबल हो रही होंगी आई थिंक आप लोगों को। और ये सारी चीज़ें देखो मैं कंप्लीट करा चुका हूँ। हाईवे हो गया, gupta and gupta का आपका बिल्डिंग मटेरियल हो गया, वो कंप्लीट करा काफ़ी अल्टीमेट तरीके से। फ्लूइड मैकेनिक्स भी हम काफ़ी कंप्लीट कर चुके हैं। SYRVEYING हमारा क्या है अभी चल रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें सोइल मैकेनिक्स के भी एक दो पार्ट मैंने आप लोग कराए हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जा करके देख लो, ठीक है। और गाइज स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल तो बहुत ही अल्टीमेट तरीके से कराया है, एक एक क्वेश्चन में लगभग 8 से 10-10 क्वेश्चन मैंने क्लियर कराए हैं। और आर जो आरसीसी है ये भी मैं काफ़ी अच्छे तरीके से करा रहा हूँ, बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर करा रहा हूँ और आप लोगों को बहुत पसंद भी आ रहा है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद गाइज। और एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो यार, ठीक है। और देखो ये हिस्ट्री जो है SSC je के लिए, पॉलिटी जेई के लिए, ज्योग्राफी जेई के लिए, ये देखो पर्टिकुलर मैंने ही पढ़ाए हुए हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई। एक बार जा करके इन वीडियोज़ को देखो, पक्का आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। ये क्वेश्चंस करो, ठीक है। चलो गाइज वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। Thank you so much for watching this video.